जब हम समरूपता और आकृतियों को देखते हैं, तो हम इने वास्तविक जीवन में खोजने का प्रयास करते हैं. हमें अपने दैनिक जीवन में समरूपता कहां मिलती हैं? हम वास्तविक जीवन में आकार कैसे देखते हैं? इसे सरल बनाने के लिए हम इन वरगाकार काउंटरों का उपयोग करेंगे ये वरगाकार काउंटर विशेश EVM पदार्थ से बने है इसलिए यदि हम इने पानी में डुबाते है और बोड पर चिपकाते है तो ये लगबक दो घंटे तक चिपका रहता है चातरों को ये आकरशक लगता है और ये उनके लिए एक विशेश अनुभव होता है ये विभिन्न आकुर्दियों को बनाने में भी सहायक है आएं कुछ उधारन लेते हैं हम इन लाल वरग के काउंटरों को पानी में डुबाते हैं और इने यहां चिपका देते हैं अब मैं इस हरे रंग के काउंटर को यहां चिपका देता हूँ अगला काउंटर पीले रंग का है इसके बाद नीले रंग का और आखिर में केसरिया रंग का काउंटर है अब यहां देखे मैंने क्या किया है मैंने फिर से लाल और हरे काउंटर चिपका है शुरुवात में हमारे पास लाल और हरे काउंटर यहां थे और हमारे पास लाल और हरे काउंटर यहां भी है उसके बाद क्या होना चाहिए या फिर आगे क्या हो सकता है अवलोकन करने से ही हम जान जाएंगे लाल और हरे रंग के बाद हमारे पास पीला रंग है हमें यलो काउंटर लेना चाहिए और उसके बाद, पीले रंग के बाद हमारे पास नीला रंग है नीले रंग के बाद हमारे पास क्या है? हमारे पास केसरिया रंग है अगर हम इस रंग स्वरूप का निरिक्षन करे तो हमारे पास लाल, हरा, पीला, नीला और केसरिया रंग है यदि आप पहले पाँच काउंटरों को और अगले पाँच काउंटरों का निरिक्षन करते है तो क्या ये सामान्य है या कुछ अलग दिखाई देता है? यदि आप इससे अच्छी तरह से देखते है तो जानेंगे कि ये एक स्वरूप की तरह चलता रहेगा बताईए अगला रंग कौनसा होना चाहिए? जी हाँ, अगला लाल होगा यहाँ क्या स्वरूप है? लाल, हरा, पीला, नीला और अंत में केसरिया ये स्वरूप जारी रहेगा हम यहाँ एक स्वरूप देख सकते है जब हम एक सरल रेखा में ही काउंटर चिपकाते हैं तो क्या तभी हमें एक स्वरूप दिखेगा? हम कुछ और वर्ग काउंटरों का उपयोग करके एक और स्वरूप बनाएंगे मैं जो कर रहा हूँ उसे ध्यान से देखे आप आसानी से देख सकते हैं मैंने यहां केवल लाल काउंटर लिये है लेकिन मैं पहले वाले को सीधा रखता हूँ दूसरा तिर्चा है तीसरा फिर सीधा है और चौथा फिर तिर्चा है तो अगला काउंटर कैसा दिखेगा? क्या हम इस रंग को देख सकते है? क्या ये ठीक है? इसलिए हमें स्वरूप का अवलोकन करने के आवश्यक्ता है क्या हम निले काउंटर को ऐसा रख सकते है? नहीं तो अब हम क्या करेंगे? हमें इसे इस तरह रखना होगा और स्वरूप को जारी रखना होगा क्या ये सही है? क्या हम इसे ऐसा रख सकते है? अब मैंने रंगों का एक स्वरूब बनाया है पीला हरा अब मैंने एक स्वरूब बनाया है पीला हरा नीला और केसरिया रंग का उपयोग करके यदि हम स्वरूब को जारी रखते हैं तो हमें नीचे पीले हरे नीले और केसरिया रंग मिलेंगे अब आप एक स्वरूब देख सकते हैं यहां देख सकते हैं पीला हरा नीला और केसरिया यहां भी ऐसा ही है पीला हरा नीला और केसरिया अगला स्वरूब भी ऐसा ही हो सकता है इस प्रकार से हम अलग-अलग काउंटरों का उपयोग करके विभिन्न स्वरूब बना सकते है तो इसी तरह हमने वर्ग काउंटर उपयोग करके अलग-अलग स्वरूब बनाए है जब हम देखते हैं तो ये कैसा दिखता है? ये हमें हमारे घरों और जॉगिंग पत्थ में इस्तिमाल होने वाली रंगीन टाइलों की याद दिलाते है है ना हम बहुत सरे रंगीन टाइलों का इस्तिमाल करते है हम भवन निर्मान में ऐसी शैलियों का उपयोग करते है हमने देखा कि हम वरगाकार काउंटरों को उपयोग करके कैसे स्वरूब बना सकते हैं अब हम कुछ अबैकस रिंग्स का उपयोग करते हैं आईए देखते हैं स्वरूब बनाने के लिए अबैकस रिंग्स का उपयोग कैसे किया जा सकता है यहां मेरे पास एक सफेद और लाल रिंग है और उसके बाद नीला, पीला और हरा मैंने यहां पाँच रिंग रखे हैं सफेद, लाल, नीला, पीला और हरा हम सफेद से शुरू करके उसी स्वरूप को जारी रख सकते है हम इसे फिर शुरू करते है हम यहाँ एक सफेद रिंग रखेंगे अगला है लाल इसलिए आईए हम एक लाल रिंग रखते है लाल के बाद हमारे पास एक नीला है ऐसे ही हम आगे भी जारी रखेंगे अगला पीला है इसलिए मैं एक पीला रिंग रखूंगा पीले रंग के बाद यहां हरा रंग आना चाहिए यहां हमारे पास एक पूर्ण स्वरूप है हमारे पास सफेद, लाल, नीला, पीला और हरा रंग है इस तरह हम अबैकस रिंग्स का उपयोग करके एक स्वरूप बनाते है हम अपने दहिनिक जीवन में ऐसे स्वरूप देख सकते है आसपास की वस्तूओं में भी हम ऐसे स्वरूप देख सकते है यदि हम बच्चों को उपकरण दे और उन्हें अवसर दे तो छात्र विभिन्न स्वरूप बना सकते है अब मेरे पास एक अलग उपकरण है यदि आप इसका अवलोकन करें तो आपको पता चलेगा तो मन के दो अलग रंगों के है ये सफेद है और ये लाल है सफेद और लाल के बाद हमारे पास कौन सा रंग है? क्या हम यहाँ एक सुरूप देख सकते है? जी हाँ सफेद, लाल और फिर सफेद वही पैटर्ण जारी है हम निश्चित रूप से यहाँ एक सुरूप देखते है अब मैं इन पीले घनों का उपयोग करूँगा मैंने एक पीला घन रखा है इसके आगे मैं तीन घनों को लगाऊंगा तो मैंने एक और उसके बाद तीन घन लगाए तीन के बाद मैं छे घन रखूँगा और छे के बाद यदि आप निरिक्षन करे घन की संख्या जो मैं रखने वाला हूँ वो होगी दस घन यदि आप देखे तो यहाँ हमारे पास एक पीला घन है यहाँ पे तीन घन है और फिर एक दो तीन चार पांट छे पीले घन है और उसके बाद एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नौ, दस पीले घन क्या हम यहाँ कोई संबंध देख सकते है आधार को देखे हमारे पास यहाँ एक है यहाँ हमारे पास आधार पर दो यहाँ तीन और यहाँ चार है अगर हम अगले स्तर पर देखे यहाँ कोई घन नहीं है यहाँ पर एक है यहाँ दो और यहाँ तीन पीले घन है आगे भी यही सुरूप देखा जा सकता है हमारे पास यहाँ एक पीला घन है यहाँ तीन, यहाँ छे और यहाँ दस है जब आप इन आकुरुतियों को देखते हैं, तो क्या आप कोई समानता या अंतर पाते हैं? यदि हम एक और तीन पीले घनों को देखते हैं, तो उनके बीच क्या अंतर है? दो, आप एक और स्वरूप देखें, दूसरे और तीसरे समुहों का अवलोकन करें, हमारे पास यहां तीन घन है और यहां छे घन है, अर्थात इसमें तीन की वृद्धी हुई है, तो छे और दस में क्या अंतर है? हम देख सकते हैं कि चार घन बढ़ गए है, अगर आप देखें तो यहां दो का अंतर है, उसके बाद तीन और उसके बाद चार, उसके बाद कितना अंतर होना चाहिए? यदि हम थोड़ा सोचते हैं, तो यहां हमें पाँच और घन जोडने होंगे. इसीलिए यदि आप पाँच से दस घन जोडते हैं, तो क्या होगा? हमें पंधरा पीले घन मिलेंगे. यदि हम आगे बढ़ते हैं, तो हमें और कितने घन जोडने होंगे? जैसा कि हम जानते हैं, हमें छे गन जोडने होंगे